Hello friends, welcome to my home kitchen. और आज मैं आपके साथ share karungi कच्चे चावल का एक मज़ेदार सा नाश्ता। जी हाँ फ्रेंड्स, कच्चे चावल से यह नाश्ता हम बना करके तैयार कर लेंगे। साउथ इंडिया का बहुत ही ज़्यादा फेमस ये नाश्ता है जी। बिल्कुल अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ये नाश्ता आप 15 से 20 मिनट के अंदर बना करके तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल आपको यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, एकदम आसान और बेहतरीन तरीका मैं आज आपको बताऊंगी जी। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी इतने कच्चे चावल लिए हैं, इसे हम पहले पीस लेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें चावल, अ, कच्चे इस्तेमाल करना है, लेकिन इस तरह से पीस करके, यानी यहाँ पर चावल का आटा हमें इस्तेमाल करना है। तो मैंने तकरीबन दो कटोरी इतना चावल का आटा लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे आधा कटोरी इतना दही। दही इसमें ज़रूर डालिएगा, दही से, अ, ये नाश्ता बहुत ही हमारा जालीदार बनता है। इसी के साथ इसमें हमें डालना है अढ़ाई कप इतना पानी। जिस भी, अ, बर्तन से आपने ये चावल का आटा लिया ना, उसी बर्तन से हमें यहाँ पर सारी चीज़ें गिन करके लेना है फ्रेंड्स, ताकि ये नाश्ता हमारा बहुत ही अच्छा और फुला फुला बने। तो देखिए इस बर्तन में मुझे इसे, अ, हिलाने में दिक्कत हो रही थी, तो मैंने इसे एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले मैंने एक क-, अ, कप इतना ही पानी इसमें डाला है और देख करके और एक कप इसमें पानी डालेंगे। वैसे भी पूरे, अ, बैटर को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने अढ़ाई कप इतना पानी इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके हम देख करके इसमें पानी डालते जाएंगे, याद रखिए। वैसे भी हमने इसमें दही भी आधा कप इतना इस्तेमाल किया है। और देखिए इसे अच्छे से एक बार मिक्स करने के बाद इसमें और थोड़ा सा पानी हमें चाहिए, तो मैंने आधा कप इतना पानी फिर से इसमें डाल दिया है। पानी ज़्यादा मत डालिएगा, याद रखिए, इसीलिए देख करके ही आपको इसमें पानी डालना होगा। बैटर हमारा एकदम पतला नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। बैटर की कंसिस्टेंसी आप एक बार देख लीजिए, इसी तरह का बैटर आपको भी बनाना है, इससे ज़्यादा या गाढ़ा बैटर आप मत बनाइए। ये देखिए इस तरह का कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए। Idli फर्मेंट करने के लिए जिस तरह से बैटर हम रेडी करते हैं ना, सेम उसी तरह का ये बैटर रहना चाहिए। इसके बाद इसे लिड से कवर करके हम 20 मिनट के लिए साइड में छोड़ देंगे। इसी दौरान हमें यहाँ पर दो प्रिपरेशन करनी है जी। एक तो है ये idli के बर्तन में दो ग्लास इतना पानी डाल करके इसे उबालने की रख लिए रखना है, और दूसरी वाली प्रिपरेशन ये है कि idli के जो स्टैंड्स है ना, इसे हमें ऑयल लगा लेना है। ये दोनों प्रिपरेशन हमें ना, अ, idli के बैटर को प्रिपेयर करने से पहले, अ, तैयार करनी है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो नाश्ता हम बनाने वाले हैं ना, इसे चावल की आटे की idli ही कहा जाता है, बहुत ही आसानी से बन जाती है जी। तो देखिए, अ, सभी, अ, स्टैंड्स को हम अच्छे से पहले ऑयल लगा लेंगे। तीनों स्टैंड्स को मैंने ऑयल लगा करके रेडी कर लिया है और 20 मिनट के बाद इधर देखिए ये जो, आ, हमारा बैटर है, ये जो मिक्सचर है थोड़ा सा सेट हुआ है, आप देखिएगा एक बार। तो इसमें हमें लास्ट मिनट में एक चीज़ ऐड करनी होती है। इससे पहले एक बार इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। बैटर थोड़ा सा सेट होने के बाद देखिए फ्रेंड्स और थोड़ा सा थिक हुआ है, ज़्यादा नहीं लेकिन अच्छा खासा ये बैटर हमारा यहाँ पर रेडी हुआ है जी। इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो दो छोटे चम्मच इतना नमक मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। बहुत ही इंस्टेंट यहाँ पर हम ये idli बनाने वाले हैं जी, सीधा चावल के आटे से।
तो इडलियाँ एकदम फुली फुली बनने के लिए हमें इसमें ऐड करना होगा एक छोटा इनो का पॉकेट। जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो छोटा वाला इनो का पॉकेट आता है ना, उसे आप इसमें इंस्टेंटली डाल दीजिए। और जो प्रिपरेशन मैंने पहले आपको बोली ना, वो पहले ही कर लेना है। यानी Idli के बर्तन में पानी हमें पहले ही डालना है और Idli स्टैंड को भी ऑयल पहले ही लगा करके रखना है। इसके बाद इसमें ये इनो डाल दीजिए। ऊपर से छोटे चम्मच से दो चम्मच इतना पानी इसमें डालिएगा ताकि ये इनो एक्टिवेट हो जाए और इंस्टेंटली हम इसे मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही आप इसे मिक्स करते हो ना, इंस्टेंटली हमें इसे स्टैंड में फील करना है। जितने फास्ट मैंने इसकी प्रोसेस आपको बोली फ्रेंड्स, उतना ही फास्ट आपको इसकी प्रोसेस करनी होगी, नहीं तो इनो का पावर यहाँ पर कम हो जाएगा और हमारी इडलियाँ एकदम फुली फुली नहीं बनेगी, यानी अच्छे से हमारी इडलियों में जाली नहीं आएगी। तो देखिए इंस्टेंटली इसे सारे स्टैंड्स में इस बैटर को एक एक चम्मच इतना फील कर लेंगे। सारे स्टैंड में इसे फील करने के बाद जो भी बैटर बचता है ना, इसके आप यहाँ पर उत्तप्पा भी बना सकते हैं। मैं आपको वो भी बना करके दिखाऊंगी जी। लेकिन अभी चलिए हम Idli स्टैंड को ना Idli के बर्तन में रख देते हैं, क्योंकि Idli के बर्तन में पानी में उबाल आ चुका है। ये देखिए, तो एक एक करके साइज़ के हिसाब से Idli स्टैंड्स को हम बर्तन में रख देंगे। सभी Idli स्टैंड्स को इस तरह से अरेंज करना है। गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम के बीच का रखिएगा और बस लीड से कवर करके इसे 15 मिनट के लिए पकने दीजिए। बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना है, 15 मिनट तक वेट करेंगे। इसी दौरान चलिए फ्रेंड्स अभी हम उत्तप्पा बना लेते हैं। तो Idli के बैटर से जिस तरह से आप उत्तप्पा बनाते हैं ना, सेम उसी तरीके से यहाँ पर हम उत्तप्पा बना लेंगे। पैन को अच्छे से गर्म करना है, ऑयल लगाना है और थोड़ा सा बैटर इस चावल के आटे का इसके ऊपर डाल करके अच्छे से इसे हम फैला लेंगे। एक राउंड शेप का उत्तप्पा हम यहाँ पर बना लेंगे जी। गैस का फ्लेम हाई रखिएगा और अच्छे से इसे पकने दीजिए, क्योंकि चावल के आटे को पकने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, ज़्यादा भी नहीं, बस दो मिनट के लिए इसे ना आप ढक कर के पकाइएगा। गैस का फ्लेम यहाँ पर मस्ट भी मीडियम रहना चाहिए फ्रेंड्स। पहले हाई रखा था गैस का फ्लेम, पैन अच्छे से गर्म होने के बाद मीडियम कर दीजिए और इसे लीड से कवर करके दो मिनट तक पका लीजिए। दो मिनट के बाद ये देखिए ऊपर वाली साइड इसकी पूरी तरीके से सूख चुकी है, ड्राई हो चुकी है। तो इसे अभी हम फ्लिप कर लेंगे। फ्लिप करने के बाद इसे ज़्यादा पकाने की आवश्यकता नहीं है। तो एक से दो मिनट तक इसे दूसरे साइड में सेकने के बाद ये देखिए जी हमारा उत्तप्पा यहाँ पर चावल के आटे का बन करके तैयार है। ये भी बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है फ्रेंड्स। और इधर देखिए पंद्रह मिनट तक Idli को पकाने के बाद इडलियाँ भी हमारी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। नाइफ से मैंने उसे चेक किया, बिल्कुल भी नाइफ को बैटर नहीं चिपका था। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके Idli स्टैंड को हम अलग कर लेंगे। एक एक करके Idli स्टैंड को अलग करना है और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने दीजिए, तभी इडलियों को Idli स्टैंड से अलग कर लीजिए, नहीं तो ये जो चावल के आटे की इडलियाँ है ना, ये स्टैंड को बहुत ही जल्दी से चिपक जाती है फ्रेंड्स। तो देखिए इडलियाँ पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद मैंने इसे Idli स्टैंड से अलग कर लिया है और इसे मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ फ्रेंड्स। आप देखिएगा इसमें कितनी अच्छे से जाली आ चुकी है। बहुत ही मस्त ये चावल के आटे की इडलियाँ बन करके तैयार है जी।
इसे खाकर कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने ये 20 मिनट में बना करके तैयार कर लिया है। यहाँ पर आटा हमें फर्मेंट करने की आवश्यकता नहीं है, ना घंटों की प्रोसेस करना है। 20 मिनट के अंदर ये मज़ेदार सी इडलियाँ आप बना करके तैयार कर सकते हैं जी। देखिए कितनी स्पंजी है। और यहाँ पर मैंने इसे सर्व किया था मूंगफली की चटनी के साथ। आप उसे सांभर के साथ भी खा सकते हैं या फिर नारियल के चटनी के साथ भी खा सकते हैं। लेकिन प्लीज़ इस नाश्ते को आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार बनती है। देखिए कितनी स्पंजी बनी है, एकदम सॉफ्ट बनती है, बहुत ही ज़्यादा जालीदार भी बनती है। तो इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और Subscribe कीजिए। मिलते हैं जी अगली वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार से रेसिपी के साथ। धन्यवाद।